साथियों, मध्य प्रदेश में चुनाव चालू है और चुनाव के दौरान बीएसपी प्रत्याशियों को किस तरह से वोट छोड़ने नहीं दिया जाता है, उन्हें मारा जाता है। आज हम आपको बताएंगे एक प्रत्याशी बीएसपी के हैं जिन पर जानलेवा हमला कराया गया है। मामला क्या है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वहीं सबसे बड़ी खबर, आज हम कई सारी खबरों पर बातचीत करेंगे। भाजपा सरकार का पिछड़ा दलित विरोधी चेहरा आया सामने, इसको देख करके लोग भी परेशान। उत्तर प्रदेश के मेरठ में बीएसपी का प्रचार करते हुए मंजीत सिंह नौटियाल नजर आए और वहां पर उनका जनसैलाब उमड़ा हुआ था। वहीं पर मोदी सरकार पर बड़ा आरोप, पुलवामा में अटैक किसने करवाया ये सामने आएगा चेहरा भी हम आपको बता देंगे इस वीडियो में। वहीं पर बहन मायावती जी का बड़ा बयान आकाश आनंद को लेकर के है, जहां पर आ, सबसे बड़ी खबर हम आपको बताते हैं कि सुधीर चौधरी का चेहरा सामने आज तक न्यूज के एंकर हैं और उन्होंने आरक्षण के खिलाफ बोला, जो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने बनाया था उसके खिलाफ बोला है। पूरे देश में इसी के लिए चर्चा हो रही है। आज कई बड़ी खबर पर बातचीत करेंगे और आज की वीडियो हम शुरू करेंगे। नमस्कार, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं deshi psb vlog। साथियों, आज की कई बड़ी खबरों के साथ मैं एक बार फिर से हाजिर हूं। साथियों, बीएसपी प्रत्याशी पर जिस तरह से जानलेवा हमला हुआ है, आपको बता दें मध्य प्रदेश सहित पांच राज्यों में चुनाव चालू हैं, जहां पर बीएसपी अपने दमदार अपने जो प्रत्याशी हैं उनके बल पर जीतने के लिए तैयार है। लेकिन वहीं पर जो विपक्षी लोग हैं वो बीएसपी के प्रत्याशियों पर हमला कर रहे हैं। दलित पिछड़े आदिवासी लोगों को वोट डालने नहीं देने जा रहे हैं। सबसे बड़ी साजिश ये है। और एक सबसे बड़ी खबर हम आपको बताएंगे कि किस तरह से मध्य प्रदेश में सुरेश बघेल के ऊपर जानलेवा हमला हुआ है। बीएसपी प्रत्याशी हैं ये। और आपको एक बड़ी खबर भी इसमें हम बताते हैं, वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिए। हम ऐसी खबर बताते हैं जो कोई मीडिया नहीं बताती है, क्योंकि मेरे बहुजन समाज इसीलिए शायद वो बड़ी मीडिया देख देख कर उनके कब्जे में जाते चले आ रहे हैं। साथियों, इसी में एक खबर हम और जोड़ लेते हैं कि किस तरह से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्तियों में घोटाला हुआ है, इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। साथियों, खबर शुरू करते हैं आज हम मध्य प्रदेश से, जहां पर विरोधी पार्टियां ने बेखौफ होकर के बीएसपी प्रत्याशियों के ऊपर हमला कर रही हैं। और साथियों, जीतू रजोरिया लिखते हैं, विरोधी पार्टियां इतनी बौखलाई हुई है कि हमला करने तक उग्र हो गई है। उन्हें साफ साफ हार का डर सता रहा है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी भोपाल पहुंचने वाला है। बाकी जनता सब देख रही है कौन सही है और कौन गलत है और कौन ईमानदार ईमानदारी से जनता का दिल जीतना चाह रहा है और कौन बेईमानी से चुनाव जीतना चाह रहा है। न्यूज़ एटीन ट्वीट करती है कि मध्य प्रदेश में बीएसपी प्रत्याशी सुरेश बघेल पर जानलेवा हमला हुआ है। कांग्रेस प्रत्याशी ने किया जानलेवा हमला। ग्वालियर में बीएसपी प्रत्याशी सुरेश बघेल पर जानलेवा हमला, कांग्रेस प्रत्याशी पर लगा हमले का आरोप, चार गाड़ियां को हमलावरों ने बनाया निशाना। और साथियों, जो आज तक के सुधीर चौधरी हैं, ये आरक्षण के ऊपर कुछ गजब का बवाल ठोल रहे हैं। ये आज तक के एंकर हैं। इस पर परविंदर अम्बा लिखते हैं कि आज तक चैनल को सभी लोग देखना बंद करिए। सुधीर चौधरी ने आरक्षण के खिलाफ शो कैसे कर दिया? बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जैसे महापुरुषों का अपमान है, इस देश के संविधान का अपमान है। सुधीर चौधरी जैसे पत्रकारों की वजह से इस देश में कमेरा समाज शर्मिंदा है। साथियों, सुधीर कुमार को ऐसा शब्द यानी सुधीर चौधरी जी को ऐसा शब्द नहीं बोलना चाहिए था, क्योंकि बाबा साहेब अंबेडकर ने कुछ सोच समझ के भारत के लिए संविधान में आरक्षण का प्रावधान किया है। और आप जीता जागता सबूत हैं, यदि अपने कास्ट का नाम बता देंगे तो आपको घर किराए पर नहीं मिलेगा, आपके हाथ से गिलास कोई पानी नहीं पीगा, ये सच्चाई है। और आरक्षण आर्थिक आरक्षण नहीं है, ये अनटचेबिलिटी आरक्षण है। इसके लिए लोगों के अंदर पेट में दर्द ना हो, रोटी बेटी का संबंध करें, जातवाद खत्म करें, आरक्षण अपने आप खत्म हो जाएगा। चलिए दूसरी खबर की ओर हम बढ़ते हैं और आपको बताते हैं मामला आखिर क्या है। साथियों, मायावती जी ने एक सबसे बड़ा ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा आकाश आनंद के बारे में और इसे लिखने वाले हैं अशोक गौतम। लिखते हैं, बहुजन समाज पार्टी अब माने आकाश आनंद जी के जो कार्य किए हैं कड़ी धूप में गांव-गांव और शहर-शहर, उसका परिणाम अब चौंकाने वाला होगा। किस प्रदेश में बसपा की सरकार बनेगी तो कई राज्यों में बसपा के बिना किसी की सरकार नहीं बनेगी। यह माननीय बहन जी का अनुभव है और ज्ञान है। मंगल कामनाएं, जय हो बसपा। साथियों, ऐसे बसपा के बहुत चाहने वाले हैं, हर एक प्रदेश में इतने अच्छे और कर्मठ लोग चाहने वाले हैं बसपा के कि अगर इस बार कोई मशीनरी दुरुपयोग ना होता है तो बसपा जरूर जीतेगी। और साथियों, साक्षी लिखती हैं एक बहुत बड़ी खबर जिसे सुनना आप लोगों के बस की बात हो सकती है, अगर आप चाहें तो सुन सकते हैं। वैसे मैं बता दूं, इस ट्विटर का क्लिप है जो मैं आपको सुना रहा हूं। अगर पुलवामा जैसी घटनाएं घटवानी हो तो, अगर मणिपुर की तरह महिलाओं को निर्वस्त्र देश में घुमवाना हो तो, अगर 80 करोड़ से अब 140 करोड़ को फ्री राशन की लाइन में खड़ा करना हो तो, अगर बचा कुछ देश बिकवाना चाहते हो तो, अगर काम की जगह धर्म के नाम पर वोट लेना हो तो, अगर किसानों को गाड़ियों से कुचलवाना हो तो, अगर युवाओं को बेरोजगारी का कटोरा हाथ में देना हो तो, अगर इंसानियत की मौत करानी हो तो वोट करें। अब इन्होंने ये नहीं लिखा कि किसको वोट करें, लेकिन इन्होंने जो भी निर्देश दिए हैं उससे एक साफ जाहिर होता है कि भाजपा की तरफ इशारा कर रही हैं। खैर छोड़िए, आज की हम एक सबसे बड़ी खबर बताते हैं। जो bheem Army जय भीम संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भाई मंजीत सिंह नौटियाल, जो भारत में भ्रमण कर रहे हैं, बीएसपी के लोगों को अगवा कर रहे हैं कि बीएसपी के अलावा किसी और को वोट ना दें, क्योंकि भारत की सबसे इकलौती बहुजन समाज की पार्टी है जो भारत के लिए बहुजनों के लिए कुछ करना चाहती है। साथियों, मंजीत सिंह का आज काफिला मेरठ जिले में था। ये लिखते हैं, उत्तर प्रदेश के जिला मेरठ में पश्चिम उत्तर प्रदेश के युवाओं के आज जो क्रांति मेरठ की धरती पर की, उन्होंने आज स्पष्ट कर लिया कि उनके अधिकार कोई नहीं छीन सकता, संविधान सुरक्षित रहेगा और bheem Army जय भीम संगठन के पदाधिकारी व कार्यकर्ताएं कार्यकर्ताओं सभी लोगों का बहुत बहुत हृदय से आभार, इतना सम्मान देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। साथियों, मंजीत सिंह नौटियाल वही हैं जो हर एक ज़िले में जा कर के एक जनसभा करते हैं, जिसमें अपील लोगों से करते हैं कि लोग किसी के बहकावे में ना आएँ और बहुजन समाज पार्टी को ही अपना वोट दें। साथियों, ऐसा सुनने में आया है कि बहराइच जिला से सांसदी भी लड़ाई जा सकती है मंजीत सिंह नौटियाल को। आगे जो भी होगा हम वीडियो में बताते रहेंगे, खबर को आप लोग देखते रहिए और अपने यार दोस्तों में शेयर करते रहिए। वहीं पर एक सबसे बड़ी खबर हम आपको बताते हैं जो आरक्षण का घोटाला हुआ है उनहत्तर हज़ार शिक्षक वैकेंसियों में। इसे स्वामी प्रसाद मौर्य ने ट्वीट किया है जो आपको पढ़ के सुनाएंगे, लेकिन एक काफ़ी रोचक मामला है कि पिछले कई सालों से आरक्षण का मामला लटका हुआ है और जितने उनहत्तर हज़ार वैकेंसियाँ थी वो भी लटकी हुई है। अब पता नहीं कि आ, और वैकेंसियाँ नहीं निकल रही है इसी के वजह से या फिर निकालना ही नहीं चाहती है सरकार। मामला क्या है अब आपको बताते हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने ट्वीट किया, उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्तियों में आरक्षित वर्गों के चयनित अभ्यर्थी अभी भी दर दर भटक रहे हैं। इको गार्डन लखनऊ में धरना दे रहे हैं। चयनित अभ्यर्थीगण खुले आसमान के नीचे सोने के लिए मजबूर, फिर भी सरकार कर रही हीला हवाली। भाजपा सरकार का पिछड़ा दलित विरोधी चेहरा हुआ उजागर। साथियों, यहाँ पर कई तस्वीर आपको दिखाते हैं। ये लखनऊ इको गार्डन की तस्वीर है। ये जो लोग ठंडियों में रात में ऐसे सो रहे हैं बिना तिरपाल के, बिना कोई कैंप के। साथियों, जो लोग आपके सामने तस्वीर में दिख रहे हैं ये भारत के लोग हैं और लखनऊ के इको गार्डन में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। मामला यह है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक वैकेंसी आखिर क्यों नहीं बहाल की जा रही है। लोग इसमें लटके हुए हैं क्योंकि मामला आरक्षणधारियों का है। साथियों, माता बता दें कि जिन्हें पढ़ने का अधिकार नहीं था पहले, उन्हें बाबा साहब अंबेडकर ने आरक्षण के बल पर पढ़ाने लिखाने का अधिकार किया और आज छिहत्तर सालों में सबसे बराबरी कर चुके हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए, अनटचेबिलिटी के आधार पर आरक्षण अभी भी बहुत ज़्यादा मिलना चाहिए, जितना मिले उतना कम है। और दोस्तों मैं बता दूं, आरक्षण का विरोध वो लोग भी करते हैं जिनको अब ये दस परसेंट आरक्षण मिला हुआ है। खैर, हमें आज भी तो उनके बर्तन नहीं छूने दिए जाते हैं, हमारे साथ वो आज भी खाना नहीं खाते हैं, तो हमें आरक्षण की तो ज़रूरत है ही है और हम आरक्षण लेकर रहेंगे। ऐसा ट्विटर पे ट्रेंड भी हो रहा है। साथियों, इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। दोस्तों अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मिलेंगे एक और वीडियो में। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।